Mother Teresa. Mother Teresa एक सच्ची सेविका थीं। एक बार Mother Teresa कुष्ठ रोग से पीड़ित रोगियों के इलाज के लिए कोलकाता में दुकान दुकान जाकर चंदा एकत्र कर रही थी। इसी सिलसिले में वो एक अमीर व्यापारी की दुकान पर पहुँची, जो अपनी दुकान पर बैठे बैठे पान चबा रहा था। जब Mother Teresa ने उस व्यापारी के आगे अपना सीधा हाथ फैलाकर कहा कि कुष्ठ रोग से पीड़ित भाइयों के लिए कुछ देने की कृपा करें, तब उस व्यापारी ने मदर के सीधे हाथ पर पान का पीक थूक दिया। इस पर Mother Teresa बिल्कुल भी विचलित नहीं हुई और उन्होंने तुरंत अपना सीधा हाथ पीछे करते हुए कहा, यह तो मेरे लिए हो गया। और फिर अपना बायां हाथ आगे फैलाते हुए अत्यंत प्यार से बोली, अब कृपा कर मेरे कुष्ठ रोगी भाइयों के लिए कुछ देने का कष्ट करें। उस व्यापारी ने सोचा भी नहीं था कि किसी के हाथ पर थूकने के बाद भी वह बिल्कुल विचलित और क्रोधित नहीं होगा और उल्टा अपना प्यार प्रदर्शित करेगा। वह तुरंत मदर के चरणों में गिर पड़ा, अपने किए की माफ़ी मांगी और उसके बाद Mother Teresa की मदद भी की।